दोस्तों, Hindi ki bindi चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम चर्चा करेंगे hindi kahani के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों की। तो आज के इस वीडियो में आपके साथ एक rapid fire प्रश्नोत्तरों की करने वाली हूँ। तो यूजीसी नेट में सम्मिलित जितने भी कहानियाँ हैं उनके प्रश्नोत्तरों पर हम चर्चा करेंगे। तो मात्र इस पाँच मिनट के वीडियो में मैं आप सभी को hindi kahani के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरों पर चर्चा करूंगी। तो चलिए प्रश्नों को लेते हैं। पहला प्रश्न है, कानों में कंगना कहानी की नायिका कौन है? किरण। परिंदे कहानी की नायिका कौन है? मिस लतिका। दिल फिगार और दिल फरेब किस कहानी के पात्र हैं? दुनिया का अनमोल रतन। लाल पान की बेगम कहानी में लाल पान की बेगम किसे कहा गया है? बिरजू की माँ को। गैंग्रीन कहानी में मालती के पति का नाम क्या है? महेश्वर। राजा निर्बंसिया कहानी में नायिका कौन है? चंदा। फ्लैशबैक शैली में लिखी गई कहानी कौन सी है? उसने कहा था। उसने कहा था कहानी में किस पत्रिका में सर्वप्रथम छपी थी? सरस्वती पत्रिका में। कानों में कंगना कहानी किस पत्रिका में छपी थी? इंदु पत्रिका में। दुनिया का अनमोल रतन कहानी किस पत्रिका में छपी थी? जमाना पत्रिका में। हामिद की बूढ़ी दादी का नाम क्या था? अमीना। ईदगाह कहानी किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? चांद पत्रिका में। प्रेमचंद द्वारा लिखित कहानियों में मनोविज्ञान पर आधारित कहानी कौन सी है? ईदगाह। राही कहानी की मुख्य पात्र का नाम क्या है? अनीता। राही कहानी किस कहानी संग्रह में संकलित है? सीधे साधे चित्र। राही कहानी का प्रकाशन वर्ष क्या है? सन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी। एक टोकरी भर मिट्टी कहानी किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? छत्तीसगढ़ मित्र पत्रिका में। एक टोकरी भर मिट्टी कहानी का प्रकाशन वर्ष क्या है? उन्नीस सौ एक ईस्वी। चंपा और बुद्धगुप्त के प्रेम और घृणा का वर्णन किस कहानी में मिलता है? आकाशदीप। दुलाई वाली कहानी का मुख्य पात्र कौन है? बंशीधर। दुलाई वाली कहानी किस शैली में लिखी गई है? मनोविश्लेषणात्मक एवं हास्य शैली में। दुलाई वाली कहानी किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? सरस्वती पत्रिका में। दुलाई वाली कहानी का प्रकाशन वर्ष क्या है? सन उन्नीस सौ सात ईस्वी। चंद्रदेव से मेरी बातें कहानी की शैली क्या है? संवाद शैली। हिंदी की प्रथम राजनीतिक कहानी कौन सी है? चंद्रदेव से मेरी बातें। चंद्रदेव से मेरी बातें कहानी का प्रकाशन वर्ष क्या है? सन उन्नीस सौ चार ईस्वी। चंद्रदेव से मेरी बातें कहानी किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? सरस्वती पत्रिका में। उत्तम पुरुष शैली में लिखी गई कहानी है राजा निर्बंसिया। वर्णनात्मक शैली में लिखी गई कहानी कौन सी है? आकाशदीप। इंस्पेक्टर मातादीन चांद पर कहानी का प्रकाशन वर्ष क्या है? सन उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी।
इंस्पेक्टर माता दीन चांद पर कहानी के माध्यम से किस पर व्यंग्य किया गया है? भारतीय पुलिस एवं व्यवस्था पर व्यंग। सिक्का बदल गया कहानी किस पत्रिका में प्रकाशित है? प्रतीक पत्रिका में। श्यामनाथ किस कहानी का पात्र है? चीफ की दावत। गैंग्रीन कहानी का अन्य नाम क्या है? रोज। शाहजी और शाहनी किस कहानी के पात्र हैं? सिक्का बदल गया। किस कहानी को प्रेमचंद की बूढ़ी काकी का अगला चरण कहा गया है? चीफ की दावत। कानों में कंगना कहानी के लेखक कौन है? राजा राधिका रमन सिंह। परिंदे कहानी को हिंदी की पहली नई कहानी किस आलोचक ने माना है? नामवर सिंह। हीराबाई और हीरामन किस कहानी के पात्र हैं? तीसरी कसम। किस कहानी में शिक्षित मध्य वर्ग की स्वार्थपरता को उजागर करने का प्रयास किया गया है? अपना अपना भाग्य। तेरी कुड़माई हो गई क्या किस कहानी में कहा गया है? उसने कहा था। परिंदे कहानी के रचयिता कौन है? निर्मल वर्मा। अपना अपना भाग्य किस शैली में लिखी गई है? मैं शैली में। अपना अपना भाग्य कहानी किस में संकलित है? वातायन। अपना अपना भाग्य कहानी में किस जगह का वर्णन किया गया है? नैनीताल। तीसरी कसम कहानी में गाड़ीवान कौन सा सामान ना लादने की कसम खाता है? दुल्हन की डोली। राही कहानी की लेखिका कौन है? सुभद्रा कुमारी चौहान। इंस्पेक्टर माता दीन चांद पर कहानी के लेखक कौन है? हरिशंकर परसाई। किस कहानी में झूठी प्रदर्शन प्रियता व आधुनिकता की व्यंजना दिखाई पड़ती है? चीफ की दावत। चीफ की दावत कहानी किस संग्रह में प्रकाशित है? पहला पाठ। तो दोस्तों ये थी आज के 50 प्रश्न। तो आप सभी को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।